Excel tips and tricks part three. इसमें हम देखेंगे कि जब भी हम कोई डेटा कॉपी करते हैं तो इस तरीके से आ जाता है, हमें पता नहीं चलता कि इसकी क्या सेंस बन रही है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले डेटा को कंट्रोल ए करके सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल एंड टी प्रेस करेंगे तो इसको ओके करेंगे तो ये टेबल के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। अब टेबल का डिज़ाइन जो है वो कहीं पे भी क्लिक करने के बाद हम सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी हमें चाहिए। टेबल के डिज़ाइन को सिलेक्ट करने के बाद हम फिर से कंट्रोल ए करते हैं। कंट्रोल ए करने के बाद इस पर आल्ट इक्वल दबाएंगे। आल्ट इक्वल दबाएंगे तो दो दो रोज़ होंगी, उनका टोटल हमारे पास आ जाएगा। जब हम कंट्रोल ए करते हैं तो शिफ्ट कंट्रोल टी जब दबाते हैं तो टोटल हमारा गुम जाता है वहाँ से, या हाइड कर लेते हैं हम उसे। अगर हम उसे दोबारा से कंट्रोल शिफ्ट टी दबाते हैं तो ये टोटल हमारे पास आ जाता है। अब अगर हमने कॉलम वाइज के अलावा रो वाइज टोटल करना हो तो यहाँ पे क्लिक करके आल्ट इक्वल टू दबाते हैं, एंटर दबाते हैं तो ये सारा टोटल इस तरीके से भी आ जाता है। यहाँ पे भी करना है इसका टोटल तो इसका टोटल सम यहाँ पे भी आ जाएगा। तो इस तरीके से आप सभी को सम कर सकते हैं। दूसरा तरीका सम करने का क्या है कि आप सिंपली इसके एंड पे जाएं किसी भी कॉलम के। अब यहाँ पे मैं कंट्रोल शिफ्ट टी दबा के इसको हाइड करता हूँ। यहाँ पे जाने के बाद मैं सिंपली यहाँ पे ऑटो सम पे क्लिक करता हूँ, ये देखिएगा मेरे पास ऑटो सम आ जाएगा। तो सबसे पहले डाटा को टेबल के अंदर ज़रूर कन्वर्ट कर लें कंट्रोल टी करके, फिर आप जो भी काम करेंगे वो आपके लिए आसान हो जाएगा। Next please.